Namaskar dosto, मैं Dr.Dewanand Prajapat, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको एक homeopathy medicine cantheris के बारे में जानकारी देने वाला हूं, तो आप इस video में अंत तक बने रहिए और ऐसे ही नॉलेजेबल video देखने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। मेरे द्वारा बताई गई जानकारी एजुकेशन पर्पस है, इसे प्रिस्क्रिप्शन ना समझे। इसे लेने से पहले अपने नज़दीकी होम्योपैथी से एक बार परामर्श आवश्यक ले लें। cantheris जो कि कुछ इस प्रकार से दिखाई देती है, मैं इसकी इमेज लगा दूंगा, आप अच्छे से देख लीजिएगा। cantheris जिसका मेन एक्शन है यूरिनरी ट्रैक्ट, यूरिनरी ट्रैक्ट और सेक्सुअल आर्गन्स पर। यूरिनरी ट्रैक्ट की बात करते हैं तो जो आपको पेशाब वगैरह आती है इंट्रोलेबल, इसका जो सिम्टम्स होते हैं इंट्रोलेबल्स, अर्जिनिंग्स एंड टेनेस्मस। इंट्रोलेबल्स बहुत तीव्र गति का पेन होता है। इसके अलावा मरोड़ आते हैं आपके ब्लेडर वगैरह में। इसके अलावा इसमें हीमेचूरिया भी होता है, आपकी जो पेशाब के साथ में खून वगैरह आता है तो हीमेचूरिया भी होता है। इसके अलावा कटिंग पेन होता है, कटिंग एंड बर्निंग। अगर जब आपको पेशाब आ रही है तो बहुत ज़्यादा कटिंग पेन होगा और बर्निंग जलन बहुत ज़्यादा होगी रीनल रीजन में, आपको रीनल रीजन में बहुत ज़्यादा जलन वगैरह होने लगेगी आपको। इसके अलावा इसके साथ में आपको बार-बार ड्रॉप बाय ड्रॉप पेशाब आने की इच्छा होती रहती है और उसमें ब्लड भी हल्का फुल्का आ जाएगा। और इंट्रोलेबल्स, टेनेस्मस, कटिंग बिफोर, आफ्टर और ड्यूरिंग, जब भी आप पेशाब करने जाओगे उससे पहले या उस समय या उसके बाद में आपको कटिंग पेन होता रहेगा आपको ब्लेडर वाले रीजन में या किडनी वाले रीजन में या लंबर रीजन जिसको अपन बोलते हैं, जो ये वाला पार्ट होता है, तो उस रीजन में आपको जलन, चुभन, कटिंग पेन होता रहता है। cantheris के ये मेन सिम्टम्स हैं। इसके अलावा आपको जो यूरिन आती है वो जेली लाइक आएगी, जेली लाइक यूरिन, उसमें हल्का सा चिपचिपापन फील होता है, जेली लाइक यूरिन आती है। इसके मेन सिम्टम्स हैं cantheris के। तो इस कंडीशन में आप cantheris का यूज़ करोगे तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आपको जलन होती है बहुत ज़्यादा, जैसे ही आप पेशाब कर रहे हो तो बहुत ज़्यादा जलन होती है। पेशाब करने से पहले भी अगर जलन हो रही हो या उस समय हो रही हो या बाद में हो रही हो या कटिंग पेन हो रहा हो, बर्निंग हो रहा हो, और इसमें मेन सिम्टम है ड्रॉप बाय ड्रॉप, बूंद बूंद करके पेशाब आती रहती है, बार बार इच्छा होती है, बहुत ज़्यादा तीव्र मरोड़ वगैरह होते हैं, ये इसके मेन सिम्टम्स हैं cantheris के। तो उस कंडीशन में आप इसकी 30 पोटेंसी का यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। और मेल की बात करें तो मेल में भी यही सिम्टम मिलते हैं यूरिन के। इसके अलावा जैसे आपको balanitis हो गया, जैसे कि आपको छाले वगैरह, रेडपन हो गया आपके ग्लैंड पेनिस पर, तो उस कंडीशन में भी आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हो। खुजली वगैरह आती हो आपको, आपका जो ग्लैंड पेनिस है उस पर रेडपन हो गया, छाले अल्सर टाइप हो गया, तो उस कंडीशन में भी आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हो, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसके अलावा आपको gonorrhoea हो गया, मेल को अगर हल्का सा वाइट डिस्चार्ज हो रहा है पेनिस के थ्रू, तो उस कंडीशन में भी आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। आपके स्क्रोटम वगैरह में इचिंग हो रही है, पस्पायरेशन के कारण, पसीने के कारण आपकी थाई वगैरह में, तो उस कंडीशन में भी आप cantheris का यूज़ करोगे तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और इन सारी कंडीशन में आप इसका यूज़ करोगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। वेस्कुलर एक्जिमा वगैरह हो गया आपको स्किन वगैरह में, स्क्रोटम वगैरह में, तो उस कंडीशन में भी आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हो। आपको बहुत ज़्यादा जलन, बर्निंग हो रही हो, आपको जलन हो रही हो, बहुत ज़्यादा बर्निंग हो रही हो आपकी हथेली वगैरह में, आपकी हथेली और आपके सोल वगैरह में, आपके पंजे वगैरह में रात में बहुत ज़्यादा होती है, तो उस कंडीशन में भी आप cantheris का यूज़ कर सकते हो। आपको cantheris का जो मेन सिम्टम है जलन होना, जलन होना जो मेन सिम्टम है, बर्निंग होना, तो उस कंडीशन में अगर आपको कुछ ऐसा लगता है जलन हो रही हो तो उस कंडीशन में आप cantheris का यूज़ करोगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। आप यूरिन की समस्या के लिए cantheris का यूज़ कर सकते हो, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा इस मेडिसिन से। आप एक्जिमा वगैरह में भी इसका यूज़ कर सकते हो। आपको जैसे कि इरप्शन वगैरह हो गए स्काल वगैरह में, तो उस कंडीशन में कर सकते हो। आपको आपके जो नी वगैरह है, नी के बैक साइड में जो एक्जिमा वगैरह हो जाता है, ड्राई एक्जिमा वगैरह, तो उस कंडीशन में भी आप इसका यूज़ कर सकते हो। आपको इसके अलावा जैसे कि आप वेस्कुलर एरप्शन वगैरह हो गए हो या ईचिंग वगैरह बहुत तीव्र गति की आ रही हो, बर्न लाइक स्काल हो गया हो आपको, तो उस कंडीशन में भी आप इस मेडिसिन का यूज़ करोगे तो काफ़ी अच्छा आराम मिलेगा। सुपरफिशियली बर्न हो गया, आप जल गए हो, तो उस कंडीशन में भी आप इसका ऑयलमेंट या फिर इसको लोकल अप्लाई कर सकते हो ऑयलमेंट को बर्न की कंडीशन में। फर्स्ट डिग्री बर्न में आप इसका यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अच्छा, तो इस मेडिसिन का यूज़ आप किस प्रकार से कर रहे हो, जैसे कि आपको यूरिन की समस्या है, इन्फेक्शन हो गया, इन्फ्लामेशन वगैरह हो गया आपके ब्लेडर वगैरह में, सिस्टाइटिस वगैरह हो गया आपको, तो उस कंडीशन में आप इस मेडिसिन का थर्टी पोटेंसी यूज़ करना है। दो दो बूंद सुबह दोपहर शाम को, दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर में, दो बूंद शाम को एडल्ट के लिए, दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर में, दो बूंद शाम को डायरेक्टली टंग पर लेना। जैसे कि मेरे पास में ये cantheris डायरेक्टली दो बूंद डायरेक्टली टंग पर डालना है सुबह दोपहर शाम को। अगर दस साल से छोटा बच्चा है और उसको ऐसी कोई समस्या होती है तो उस कंडीशन में एक बूंद सुबह शाम बच्चे को भी आप दे सकते हो एक चम्मच पानी के साथ में। इसके अलावा आपको एक्जिमा वगैरह हो गया हो या बर्न वगैरह, बर्न वगैरह में इसका जो ऑयलमेंट आता है तो उसको लोकली यूज़ कर सकते हो आप। जिस जगह पे भी आपको बर्न वगैरह हुआ तो उस कंडीशन में आप इसको लोकली यूज़ कर सकते हो, उसके ऑयलमेंट को लगाना है जहाँ पर भी जला हुआ है। इसके अलावा जैसे एक्जिमा वगैरह हो गया आपको स्किन वगैरह पर या आपको स्क्रोटम वगैरह में बहुत ज़्यादा इचिंग वगैरह आती है, उस कंडीशन में आप इसकी one X two X potency tablet का यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। धन्यवाद दोस्तों।